फ्रेंड्स, आज स्टार्ट करते हैं कंपैरिजन करना Dimensity 8050 versus Dimensity 930 का। तो देखते हैं कि कौन सा प्रोसेसर बेटर। हर बार की तरह ऐसे ही होने वाला है कि जो Dimensity 8050 है वो काफ़ी बेटर निकलने वाला है एंड 930 थोड़ा सा पीछे रहेगा। बट यहाँ पे यही बात है कि कितना बेटर एंड क्या बेटर है, ये सब जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। एंड गेमिंग एंड बाकी प्रोस एंड कॉन्स लास्ट में अपना कंक्लूजन भी बताऊंगा। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Tech Room. बेसिक इन्फॉर्मेशन बात करते हैं। 8050 में यहाँ पे जो मई 2023 में अनाउंस हुआ था, 930 मई 2022 में। वैसे 930 एक डिग्रेडेड वर्जन है 920 का। वैसे मुझे लगा था कि 930 जब आया था तो ये प्रोसेसर शायद अपग्रेडेड वर्जन होगा 920 का, बट अनफॉर्चुनेटली ये एक डिग्रेडेड वर्जन है। क्लास की बात किया तो दोनों ही जो प्रोसेसर है वो मिड रेंज में दिए गए हैं। मॉडल नंबर में 850 का मॉडल नंबर है M T sixty eight ninety three A B C D eight Z कुछ भी हो सकता है। 930 की बात किया तो M T sixty eight seventy eight दिया गया है। टी डी पी की बात किया तो five watt and five watt processor दोनों ही हैं, दोनों का कहीं मेंशन नहीं है, मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ। आर्किटेक्चर की बात किया तो दोनों ही प्रोसेसर ऑक्टा कोर दिए गए हैं। Dimensity 8050 में first core three gigahertz का Cortex A seventy eight, three core two point six gigahertz का Cortex A seventy eight and last four core two gigahertz का कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव दिए गए हैं। वहीं पे बात की जाए 930 की तो two core two point two gigahertz का Cortex A seventy eight, six core two gigahertz का कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव दिए गए हैं। तो यहाँ पे जो 930 में कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट दिया गया है ये अच्छी बात है, बट यहाँ पे कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट का नंबर कम है, फ्रीक्वेंसी कम है, टी डी पी कम है, तो इसकी वजह से परफॉर्मेंस भी कम हो जाएगी। फ्रीक्वेंसी की बात की जाए तो जो 8050 3000 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक आता है एंड 930 2200 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक आता है। फैब्रिकेशन की बात की जाए तो फैब्रिकेशन जो है 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी दोनों का ही है, तो यहाँ से डिफरेंस नहीं आने वाला है। बात करते हैं इसके ग्राफिक सपोर्ट की, तो ग्राफिक सपोर्ट में जो जीपीयू है 8050 का उसमें मिलता है Mali G seventy seven M C nine, architecture का वॉल हॉल है। 930 में मिलेगा I M G B X M eight two fifty six, architecture power V R B series. And बात करें इसके फ्रीक्वेंसी की तो जो 8050 850 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक आएगा एंड 930 900 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक आता है। फ्लोटिंग पॉइंट मतलब कंप्यूटेशनल पावर की बात की है, जो कंप्यूटेशनल पावर 8050 का है वो 980 है, वहीं 930 का अराउंड 500 हो सकता है। मेमोरी टाइप सपोर्ट की बात किया तो रैम टाइप सपोर्ट में Dimensity 8050 L P D D R four X को सपोर्ट करेगा। रैम फ्रिक्वेंसी 2133 मेगाहर्ट्ज़ की है। एंड Dimensity 930 की बात करें तो इसमें L P D D R five का सपोर्ट मिलता है, रैम फ्रिक्वेंसी भी बेटर है 3200 मेगाहर्ट्ज़। स्टोरेज टाइप की बात किया तो जो Dimensity 8050 U F S 3.1 का सपोर्ट करेगा एंड 930 U F S 3.1 का सपोर्ट करेगा। तो यहाँ पे भी जो रैम टाइप आपको बेटर मिलता है वो 930 में, मतलब परफॉर्मेंस थोड़ी सी बढ़ जाएगी।
एंड अब बात करते हैं इसके गेमिंग ग्राफिक्स सपोर्ट की। 8050 का डेटा टेक्नो कैमॉन 20 प्रो से लिया था, पहली बार इसी पे मिला है। एंड 930 पहली बार मोटोरोला जी सेवेंटी थ्री पे मिला था, तो इसी का डेटा मैंने लिया है। बात करें पबजी मोबाइल की तो यहाँ पे 60 एंड 40 का सपोर्ट देखने को मिलेगा। ग्राफिक सपोर्ट में 8050 में एच डी आर अल्ट्रा का सपोर्ट आता है, 930 में बैलेंस के साथ अल्ट्रा सपोर्ट आता था। अभी हो सकता है जब आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो इंप्रूव हो गया हो, एच डी आई का सपोर्ट आ गया हो। एंड यहाँ पे कॉल ऑफ ड्यूटी की बात करें तो 60 एंड 30 का इधर सपोर्ट मिलेगा। ग्राफिक सपोर्ट में जो 8050 उसमें वेरी हाई के साथ मैक्स का सपोर्ट मिल जाता है। वहीं 930 की बात करें इसमें बैलेंस के साथ हाई का सपोर्ट दिया गया है। इन फ्यूचर अपडेट्स ये भी मीडियम के साथ हाई हो सकता है। तो गेमिंग ग्राफिक्स एक बार आप जरूर वेरीफाई कर लीजिएगा और कमेंट में पूछ लीजिएगा तो मैं अपडेट दे दूंगा। एंड बात की जाए वीडियो कैप्चर की तो वीडियो कैप्चर 8050 4K at sixty F P S capable processor है, वहीं 930 2K at thirty F P S support करता है। प्लेबैक भी दोनों प्रोसेसर का सेम रहेगा एंड डिस्प्ले भी दोनों प्रोसेसर का सेम है, 2520 into ten eighty pixels. And N P U की बात करें तो दोनों के पास एन पी यू अवेलेबल है। कनेक्टिविटी वाइज दोनों प्रोसेसर फाइव जी सपोर्ट करते हैं। फोर जी के में L T cat nineteen, L T cat eighteen दिया है। ब्लूटूथ 5.2 की टेक्नोलॉजी दोनों के पास है। वाईफाई 6 एंड वाईफाई 5 का सपोर्ट दिया गया है। तो बेटर कनेक्टिविटी आपको 8050 में दी गई है। गीक बेंच की बात करें सिंगल कोर में तो यहाँ पे जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस टेस्ट है डायमेंसिटी का 1000 अप्रॉक्स स्कोर आएगा एंड Dimensity 930 का 700 तक स्कोर आता है। तो यहाँ पे जो 700 स्कोर है ये एक मीडियम से थोड़ा बेटर स्कोर आएगा। 700 स्कोर भी काफ़ी अच्छा स्कोर होता है बट 1000 से तो कम ही है। तो यहाँ पे आपको जो परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी 8050 में बेटर मिलेगी एंड इसमें थ्रॉटलिंग वॉटलिंग जो होती है वो आपको कंसीडर करना पड़ेगा। 8050 में आजकल थ्रॉटलिंग हो रहा है, शायद जब आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो सॉल्व हो गया हो, तो ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप मेरी वीडियो कितने दिन बाद देख रहे हैं। तो मल्टी कोर की बात किया तो यहाँ पे 8050 3202 स्कोर करेगा एंड 930 2001 स्कोर करेगा। 2000 भी एक अच्छा स्कोर है बट 3202 से कम है एंड थ्रॉटलिंग के बाद भी ये 2000 से नीचे तो नहीं जाने वाला है। तो यहाँ पे 8050 बेस्ट प्रोसेसर रहेगा। एंड अब बात करते हैं इसके Antutu स्कोर की, तो यहाँ पे जो 8050 का 7 लाख अप्रॉक्स स्कोर कर देता है एंड इजीली इतना स्कोर आता ही है। तो यहाँ पे बात करते हैं 930 की, तो ये 4,28,000 और 5 लाख तक बड़ी मुश्किल से जा पाएगा, ये 5 लाख तक नहीं करता है। यहाँ पे जो थ्री डी मार्क स्कोर है 8050 का वो 3000 और 4000 आ जाएगा, वहीं 930 का 2462 है। नॉर्मली जितने भी माली जी सेवेंटी सेवन के साथ प्रोसेसर देखे गए हैं वो उसमें मिलता है 4600, 4500, 4400 इतना आ जाता है। मैंने सेफ्टी के लिए लिख दिया है 3000 क्योंकि ये प्रोसेसर नया है, थ्री डी मार्क कहीं अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पे हो सकता है कि 3000 करके दे दिया हो गया हो। आजकल प्रोसेसर में काफ़ी कॉस्ट कटिंग की जा रही है इसीलिए। कंक्लूजन की बात किया तो कौन सा प्रोसेसर हुआ बेटर, तो 8050 यहाँ पे मच बेटर है, 71 स्कोर करेगा एंड जो 930 इसमें 45 स्कोर करेगा, तो 50 का क्लोज स्कोर है, मतलब अच्छा परफॉर्मेंस देगा बट 71 काफ़ी बेटर है। एंड यहाँ पे गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो जो माली जी सेवेंटी सेवन हो तो काफ़ी बढ़िया वो जी पी यू है, उसमें 58 स्कोर आएगा एंड जो 930 है वो 32 स्कोर करेगा। वैसे माली जी सेवेंटी सेवन के ऊपर बेस्ड और भी प्रोसेसर है जिसका स्कोर 58 से बढ़कर 70 तक भी आता है।
एंड बैटरी लाइफ की बात किया तो बैटरी लाइफ दोनों प्रोसेसर का सिमिलर होगा because दोनों प्रोसेसर सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ आते हैं तो डिफरेंस ही नहीं आएगा। एंड बात करें Tech Room स्कोर की, तो अब मैं अब क्या अपने विचार दे रहा हूँ, यहाँ पे जो eight zero five zero sixty eight score करेगा and nine thirty forty eight score करेगा। दोनों ही प्रोसेसर अच्छे प्रोसेसर हैं, आपके बजट एंड फ़ोन के ऊपर डिपेंड करेगा आप टेक्नो का फ़ोन लेना चाहते हैं नहीं लेना चाहते हैं, मोटोरोला का फ़ोन लेना चाहते हैं नहीं लेना चाहते हैं। दोनों ही प्रोसेसर अच्छे प्रोसेसर हैं, बट जो winner processor and better processor वो एट जीरो फाइव जीरो, इसमें आपको performance, gaming, graphics, video capture and बाकी सब चीज़ें अच्छी देखने को मिलेगी। वहीं 930 की बात किया है तो ये भी एक मीडियम क्लास प्रोसेसर है, मीडियम से जस्ट अबव एंड हाई से थोड़ा नीचे रहेगा। तो यहाँ इतना दोनों प्रोसेसर है। अगर इन दोनों प्रोसेसर में से आप कोई प्रोसेसर लेने वाले हैं तो बता दीजिएगा ताकि और लोगों की भी हेल्प हो जाए, तो जो भी आ रहा है मेरा वीडियो देखने वो आपसे डायरेक्ट पूछ सकें। और अगर ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा। Thanks for watching.